Hello my dear students, welcome back to one more class. आज के इस क्लास में हम देखने वाले हैं कि cbse ने जो नया सिलेबस बताया गया है हमें chemistry class 11th के लिए, तो उसमें ऐसे क्या-क्या चेंजेस है और हमारे कौन-कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं, कौन से चैप्टर में से कौन सा टॉपिक रिमूव हुआ, अ, किया गया है और साथ में ही टर्म वाइज में कौन सा term 1 में सिलेबस है और साथ में कौन सा term 2 में सिलेबस है, ये सभी चीज़ें आज की इस क्लास में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा और साथ में ही अपनी NCERT की बुक अपने पास रखिए ताकि इंडेक्स में से मैं आपको ये बता पाऊँ कि कौन से चैप्टर जो है, अ, कौन से चैप्टर रिड्यूस हो चुके हैं और साथ में किस चैप्टर, चैप्टर में से कौन सा टॉपिक जो है वो रिड्यूस हो गया है। ये वीडियो आप ध्यान से देखिए। इसके बाद में अगर आप सभी को पेज वाइज NCERT के पेज वाइज अगर कोई वीडियो चाहिए जिससे आपको ये पता चले कि कौन से पेज का कौन सा टॉपिक, अ, रिड्यूस हो चुका है, डिलीट हो चुका है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Accordingly I will prepare a video based on that page wise reduction. तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि chemistry का जो है term 1 का जो सिलेबस हमें यहाँ दिया गया है, उस term 1 के सिलेबस में कौन-कौन से चैप्टर्स हमें बोला गया है, ये हम सबसे पहले देखते हैं। जो term 1 होने वाला है हमारा, तो जैसे कि हमें पता है term 1 in the month of last week of November या फिर फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में होगा, राइट। तो इस फर्स्ट टर्म में हमारा जो सबसे फर्स्ट चैप्टर जो रहेगा वो होगा some basic concepts of chemistry, some basic concepts of chemistry and second chapter जो है वो होगा हमारा स्ट्रक्चर ऑफ एटम। और इन दोनों चैप्टर को मिला के हमें वेटेज दिया गया है और वो है 11 मार्क्स का। अब ये वेटेज जो है ये टोटली, ये जो हमारा term 1 होने वाला है ये टोटली एमसीक्यू बेस्ड होगा, चाहे फिर ये स्कूल में हो या फिर, अ, आपका ऑनलाइन एग्जाम हो। जैसे कि बोर्ड ने हमें कहा है कि term 1 में अगर सिचुएशंस बेटर हो जाती है तो यह एग्जाम आपका स्कूल में भी होगा या फिर एमसीक्यू जो ऑनलाइन भी हो सकता है। तो दोनों सिचुएशन में आपका term 1 जो है ये एमसीक्यू बेस्ड ही रहेगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ही रहेंगे। और इसका जो वेटेज जो हमें बताया गया है वो है 30 मार्क्स। तो थ्योरी का जो वेटेज है हमारा term 1 में जो थ्योरी का वेटेज है वो है 35 मार्क्स, 35 मार्क्स। और जो हमारा प्रैक्टिकल का वेटेज जो है, जो हमारा प्रैक्टिकल का वेटेज जो है वो है 15 मार्क्स। सो स्टूडेंट्स, cbse ने जो सर्कुलर हमें दिया गया है उस सर्कुलर के अकॉर्डिंगली हमारे 15 मार्क्स जो है उसमें कौन-कौन से प्रैक्टिकल्स करवाना है। अगर स्कूल स्टार्ट हो जाते हैं तो आप स्कूल में जाएँगे और वहाँ पर प्रैक्टिकल्स करेंगे। और इसकी अगर आपको डिटेल्ड में जानकारी चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, उस लिंक से आप ये सिलेबस जो cbse ने दिया गया है वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। उस लिए ये गूगल ड्राइव की लिंक है, तो आप आराम से उसको लिंक को क्लिक करके उसको जो डिस्क्रिप्शन में जो दी गई है उससे आप ये नोटिफिकेशन जो है और ये सिलेबस आप अपने फ़ोन में भी या लैपटॉप में या डेस्कटॉप में डाउनलोड करके रख सकते हैं। अब आते हैं हमारा term 1 का जो थर्ड चैप्टर रहेगा वो रहेगा classification of elements and periodicity in properties. Classification elements and periodicity in properties, इसका वेटेज जो है हमें बताया गया है 4 मार्क्स का है, 4 मार्क्स का इंडिविजुअल, और ये एक इनऑर्गेनिक का चैप्टर है। फिर आता है हमारा केमिकल बॉन्डिंग। केमिकल बॉन्डिंग का वेटेज जो है वो 6 मार्क्स का दिया गया है, 6 मार्क्स। और ये जो दो छोटे चैप्टर्स है, ये काफ़ी छोटे चैप्टर्स है, उनका वेटेज जो है वो सिर्फ 5 मार्क्स का दिया है, और वो चैप्टर है रेडॉक्स रिएक्शन एंड हाइड्रोजन। इनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो हम कहेंगे, जो हमारे क्लास 12th में भी यूजफुल होने वाला है, वो है सबसे पहले तो ये क्लासिफिकेशन। अगर इसके ये हमने नहीं पढ़ा तो हमें इनऑर्गेनिक chemistry नहीं आएगी। उसके बाद में आता है केमिकल बॉन्डिंग और फिर आता है हमारा ऑर्गेनिक chemistry, जिसका वेटेज जो है वो दिया है 9 मार्क्स का। 9 मार्क्स का हमारा इसका वेटेज जो है। और ये देखो तो हमारे टोटल 7 चैप्टर्स जो है ये आने वाले हैं term 1 में। अब हम देखते हैं कि जो है 7 चैप्टर्स इसके बेसिस पे जो आने वाले हैं, क्या इन चैप्टर में से कुछ पोर्शन भी रिड्यूस हो चुका है। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको एनसीईआरटी का देखिए, मैंने एनसीईआरटी का जो हमारा, अ, इंडेक्स होता है उस इंडेक्स का यहाँ स्क्रीनशॉट लिया है और उस स्क्रीनशॉट के बेसिस पे मैं आपको बताऊंगी कि किस चैप्टर में से कौन से टॉपिक जो है वो एक्सक्लूडेड है। इट मीन्स वो चैप्टर वो टॉपिक नहीं आने वाले हैं। अब देखो सबसे पहले तो हम स्टार्ट करते हैं यूनिट 1 से। हमारा जो यूनिट 1 है वो है some basic concepts of chemistry. ये जो हमारा चैप्टर है इसमें हमें सबसे पहले जनरल बोला गया है कि ये टॉपिक आएंगे, और यहाँ पर जो आप येलो हाईलाइटेड टॉपिक देख रहे हो ये टॉपिक एक्सक्लूडेड है। एक्सक्लूडेड इट मीन्स इनको एग्जाम में इंक्लूड नहीं किया गया है, इसको एग्जाम में इंक्लूड नहीं किया गया है। और जितने भी हमें बचे हुए topics मिल रहे हैं ये सभी topics जो है एग्जाम में आएंगे। एंड स्टूडेंट्स ऑल्दो यहाँ पर पेज नंबर दिया हुआ है, बट स्टिल अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे आपको ये एनसीईआरटी पे टिक लगाकर बताना चाहिए तो आप वैसे मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए। अगर ज़्यादा कमेंट्स आएंगे तो ही मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगी ताकि आपके लिए ये थोड़ा सा हेल्पफुल रहे। फिर आते हैं हम चैप्टर 2 में। यहाँ चैप्टर 2 में हम देख सकते हैं कि यहाँ पर देखो स्ट्रक्चर ऑफ एटम जो हमारा ये जो है ये हमारा चैप्टर 2 है, जिसमें से ये बिगनिंग वाला जो पोर्शन है, ये बिगनिंग वाला पोर्शन जिसमें सब atomic particles and atomic models जो दिए गए हैं, ये पोर्शन टोटली एक्सक्लूडेड है, टोटली एक्सक्लूडेड है। नीचे डिस्क्रिप्शन में जैसे मैंने आपको पहले बताया लिंक दी गई है, आप उससे भी डायरेक्टली चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए उसके बाद में ये टॉपिक आते हैं हमारे बोर्स मॉडल, फिर Bohr's model for an hydrogen atom, towards quantum mechanical model, quantum mechanical model of an atom, और इसी के अंदर जो है क्वांटम नंबर्स और फिर कुछ प्रिंसिपल्स आते हैं। ये थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, ये, ये पूरे ही topics आएंगे। इट मीन्स जो हमारे इसके बाद में जो एनसीईआरटी में दिया गया है वो पूरा ही टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
फिर हम आते हैं हमारे चैप्टर थ्री के तरफ। Chapter three it means classification of elements and periodicity in properties. Classification of elements and periodicity in properties, ये जो चैप्टर जो है, इस चैप्टर में ये जो टू topics जो है, why do why do we need to satisfy elements and genesis of periodic classification, जो, जो हम आप ऑलरेडी क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से पहले लोथर मेयर ने बताया था, डोबेरेनर ने बताया था, ये सभी topics जो है ये एक्सक्लूड कर दिए गए हैं। इट मीन्स हमें मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, उसके ट्रेंड्स और ये सभी topics हमें पढ़ना है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर ही हो चुका होगा आप सभी को। अब देखते हैं हमारा चैप्टर फोर। चैप्टर फोर में आप देखोगे तो नथिंग इज एक्सक्लूडेड, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, चैप्टर फोर ये हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इस चैप्टर का ये जो चैप्टर जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा। जो क्लास ट्वेल्थ में स्टूडेंट जाते हैं उनको मैं अभी भी कहती हूँ कि क्लास इलेवेंथ का चैप्टर फोर एक बार फिर से पढ़िए। इट मीन्स ये जो है ये हमारा इंपॉर्टेंट चैप्टर में आता है और ये हमें पूरा पढ़ना है, इसमें से कुछ भी पोर्शन एक्सक्लूड नहीं किया गया है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर्स, जिसका वेटेज जो है फाइव मार्क्स का है। तो ये है हमारा चैप्टर एट और चैप्टर नाइन, ये सेकंड पार्ट में आता है और इसमें जैसे हमें पता है रेडॉक्स रिएक्शन का ये जो लास्ट वाला टॉपिक है ये इसको एक्सक्लूड किया गया है, ये हमारा एक्सक्लूडेड टॉपिक है। इट मीन्स ये टॉपिक हमें नहीं पढ़ना है। साथ में ही ये जो हाइड्रोजन चैप्टर है हमारा, इस हाइड्रोजन चैप्टर में से ये भी टॉपिक हमें नहीं पढ़ना है। इट मीन्स ये जो बचे हुए टॉपिक है ये हमें इस चैप्टर में से पढ़ना है। ठीक है, और इन चैप्टर का वेटेज मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। फिर आते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर, जैसे कि ये भी one of the very important chapter है, one of the very important chapter of class eleventh. और ये चैप्टर जो है इसमें बहुत ही बेसिक चीजें हम पढ़ते हैं। कुछ ही दिनों में मैं लाइव क्लास स्टार्ट करके आपका ये चैप्टर जो है जो है वो कंप्लीट करवाऊंगी। तो आप कमेंट सेक्शन में ये भी लिखिएगा और बताइए मुझे कि क्या आपको लाइव क्लासेस पढ़ना है और स्पेसिफिकली ऑर्गेनिक chemistry पढ़ना है या फिर नहीं। तो देखिए इसमें जो है इस पूरे कंप्लीट चैप्टर को एक्चुअल में दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। तो फर्स्ट पार्ट जो है हम स्टडी करेंगे और ये जो इसका सेकंड पार्ट जो है वो एक्सक्लूडेड है, मतलब इसको जो है उन्होंने इंक्लूड नहीं किया है एग्जाम में, राइट। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये है हमारे पास में term 2 का सिलेबस। term 2 के सिलेबस में यहाँ पर हम देख सकते हैं स्टेट्स ऑफ मैटर है हमारे पास में, स्टेट्स ऑफ मैटर है, स्टेट्स ऑफ मैटर के साथ में states of matter, chemical thermodynamics और इन दोनों में अब बेटा यहाँ पर फिजिक्स में भी हम थर्मोडायनेमिक्स पढ़ते हैं, बट फिजिक्स में और इसका थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। क्या होता है जब आप पढ़ोगे तब आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर भी देखो ये 15 मार्क्स का है। उसके बाद में ये जो है तीनों चैप्टर्स मिला के कौन कौन से, हमारा states of matter, chemical thermodynamics and equilibrium मिला के 15 मार्क्स का है। एस ब्लॉक और पी ब्लॉक ये दोनों चैप्टर मिला के ये 11 मार्क्स के चैप्टर है और ये जो हाइड्रोकार्बन जो है ये 9 मार्क्स का चैप्टर है। और ये जो है टर्म टू जो है हमारा 35 मार्क्स जो है हमारे थ्योरी के लिए रहेंगे, वही फॉर्मूला है, और 15 मार्क्स जो है हमारे प्रैक्टिकल के लिए रहेंगे, प्रैक्टिकल के रहेंगे। और टर्म टू जो है ये होने वाला है हमारा सब्जेक्टिव, ये हमारा एग्जाम जो है वो सब्जेक्टिव होने वाला है। फिर चाहे सिचुएशन, अब उसके लिए भी हमें बताया गया कि अगर उस वक्त पे सिचुएशन ऐसी रही कि वहाँ पर हम स्कूल जा पाएंगे तो डेफिनेटली ये सब्जेक्टिव होगा और उसमें असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चंस, उसके बाद में यहाँ पर टू मार्क क्वेश्चंस आएंगे, यहाँ पर आपको कुछ डेरिवेशंस, न्यूमेरिकल्स, और इसीलिए ये सभी टॉपिक्स इसमें इंक्लूड किए गए हैं। स्टूडेंट्स, मैं आपको और फिर से बता दूं कि इनमें से जो चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट है वो है हमारा हाइड्रोकार्बन चैप्टर। ये one of the very important chapter और साथ में ही इक्विलिब्रियम चैप्टर, ये हमारे प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, साथ में थियरी पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब इंडिविजुअल चैप्टर में जाते हैं और देखते हैं कि क्या एक्सक्लूड किया गया है। तो जब हम इंडिविजुअल चैप्टर में जाते हैं तो यहाँ पर देखिए ये जो टू टॉपिक्स हमें दिख रहे हैं ये हमारे एक्सक्लूडेड टॉपिक है, मतलब इसके आगे हमें नहीं पढ़ना है और ये इसके आगे वाला टॉपिक हमारे एग्जाम में भी नहीं आएगा। रेस्ट ऑफ ऑल टॉपिक जो है ये सभी हमारे एग्जाम में भी आएंगे। फिर हम देखते हैं थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर। थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में कुछ भी एक्सक्लूड नहीं किया गया है। इस चैप्टर में जो दिया है वो हमें कंप्लीटली पूरा ही स्टडी करना है। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर, जैसे मैंने बताया इसके पहले भी कि ये जो है ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है इक्विलिब्रियम। इसके बहुत सारे कॉन्सेप्ट हम प्रैक्टिकल में पढ़ते हैं, थ्योरी में भी पढ़ते हैं क्लास इलेवेंथ के, ट्वेल्थ के। तो ये भी चैप्टर जो है एक one of the very important chapter इसको कहा जाता है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की तरफ और वो है S block elements. S block elements में हम देख सकते हैं कि ये जो कुछ कंपाउंड्स जो दिए गए हैं ये टॉपिक जो है आपको पूरा पढ़ना है। एस ब्लॉक एलिमेंट जो है वो पूरा पढ़ना है। इसमें जो ये कंपाउंड्स दिए गए हैं, some important compounds of calcium, sodium, ये एक्सक्लूडेड टॉपिक है। फिर हम आते हैं पी ब्लॉक में। पी ब्लॉक में भी सेम वही है कि ये जो कंपाउंड्स वाले जो टॉपिक्स है, ये कंपाउंड्स वाले टॉपिक जो है ये एक्सक्लूडेड है, एक्सक्लूडेड, आपको इन टॉपिक्स को नहीं पढ़ना है। क्या करना है, इन टॉपिक्स को नहीं पढ़ना है in point view of examination. I am not talking कि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी नहीं आएंगे, बट अगर आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बोर्ड एग्जाम में ये टॉपिक इंक्लूड नहीं होंगे। इसके बाद में आता है हमारा one of the very very important chapter और वो है हाइड्रोकार्बन्स।
ये हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। जैसे ऑर्गेनिक chemistry हमने स्टडी किया था और ये ऑर्गेनिक chemistry हम जब क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जाएंगे तो क्लास ट्वेल्थ में इसके बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेप्ट आते हैं। अभी भी जैसे मैंने केमिकल बॉन्डिंग में बच्चों को कहती हूँ कि इसको एक बार फिर से पढ़िए, साथ में ही हाइड्रोकार्बन्स को भी कहती हूँ कि इसको भी एक बार पढ़िए, क्योंकि ये टॉपिक भी, ये चैप्टर भी one of the most important chapter में इंक्लूड किया जाता है, इसमें से कोई भी पोर्शन एक्सक्लूडेड नहीं है। और ये जो हमारा लास्ट चैप्टर है, ये कंप्लीट चैप्टर, कंप्लीट चैप्टर जो है ये हमारे एग्जाम में नहीं आएगा। कंप्लीट चैप्टर जो है ये क्या हो चुका है, कंप्लीट चैप्टर एक्सक्लूडेड है, कंप्लीट चैप्टर एक्सक्लूडेड है, मतलब ये चैप्टर हमारा नहीं आएगा। सो स्टूडेंट आई होप आज की क्लास में मैंने आपको जो भी समझाया है ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपको लगता है कि मुझे पेज वाइज बताना चाहिए तो आप मुझे प्लीज़ बताइएगा। और वैसे तो आप सभी को थैंक यू सो मच कि आप मेरे वीडियोस को इतना लाइक करते हैं। जो भी स्टूडेंट्स न्यू हैं मेरे चैनल पे वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि इसका बेनिफिट सबको मिल सके। Thank you so much students.